दोस्तों, वीडियो के थंबनेल और टाइटल में आपने बिल्कुल सही देखा। आज की वीडियो में मैं आपको Google pay का एक नया अकाउंट किस तरीके से बनाते हैं, किस तरीके से इसके अंदर एक नया बैंक अकाउंट ऐड करते हैं, किस तरीके से यहाँ पर money transfer, PhonePe recharge, bill payment वगैरह वगैरह करते हैं, यूपीआई आईडी किस तरीके से जनरेट करते हैं, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपको Google pay का एक नया अकाउंट बनाना है तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, मैं आपको प्रॉपर जानकारी इसके बारे में दे देता हूँ। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी लगाए। आपको Google pay का नया अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले Google pay ऐप को अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होता है। तो आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड मत कीजिएगा, वहाँ पर आपको रेफरल रिवार्ड नहीं मिलता है। आपको यहाँ पर मेरी वीडियो के टाइटल पे इस तरीके से क्लिक करना है, जो वीडियो आप देख रहे हैं। जैसे ही आप इस टाइटल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक रेफरल लिंक मिलेगा जो Google pay का ही है। जैसे ही आप इस लिंक पर टैप करेंगे, यहाँ आपको रिडायरेक्ट कर देगा प्ले स्टोर पर, जहाँ से आपको Google pay का लेटेस्ट वर्जन अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना होगा। यह इन्हें रिडायरेक्ट कर दिया है। अब यहाँ से आप Google pay अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिएगा। अगर आपने पहले से इंस्टॉल कर रखा हो तो उसे अनइंस्टॉल कर दीजिएगा और दोबारा से लिंक पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिएगा। जब ये आपका इंस्टॉल हो जाए तो आप इसे ओपन कीजिएगा। ओपन हो जाने के बाद आप हमें सबसे पहले यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और नीचे प्रोसीड या कंटिन्यू का ऑप्शन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पेज पर आपके सामने यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी यानी कि एक अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए आता है। तो यहाँ से आप अपनी ईमेल आईडी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे। अब ये मुझे यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए कह रहा है, लेकिन आपको इस तरीके से नहीं कहेगा क्योंकि मैंने इसमें पहले से ही बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है, इसलिए एक्टिवेट करने को कह रहा है। आपको नहीं कहेगा, आपको डायरेक्ट यहाँ पर इस तरीके से मेन पेज पर ही Google pay के लैंड करा दिया जाएगा, जहाँ पर आपको सबसे ऊपर यहाँ पर ऐड ए बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। मुझे एक्टिवेट बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, आपको एक्टिवेट बैंक अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप सिंपली यहाँ पर ऐड ए बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे बैंक अकाउंट आ जाएंगे। जी हाँ, यहाँ से आप अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे जिसमें भी आपका खाता है, जैसे कि यहाँ पर आप ढूंढ सकते हैं या ऊपर सर्च बार के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने बैंक का यहाँ पर नाम लिख दीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने बैंक का नाम लिख देता हूँ, एयरटेल पेमेंट बैंक मैंने खाता खुलवा रखा है। तो यहाँ पर मैं इस वाले बैंक के सामने इस तरीके से Airtel payment bank account add करने के लिए यहाँ पर पॉपअप आ जाएगा। अब आप यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको अपना सिम सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर यानी कि जिस बैंक अकाउंट के अंदर भी जो भी मोबाइल नंबर लिंक हो वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मेरे नंबर मेरे केस में मेरा दूसरा है तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट ऐड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर वेरीफाई होने के अंदर कुछ सेकंड लग जाते हैं और बैंक अकाउंट यानी कि ढूंढ लेने जाने के बाद सक्सेसफुली आपका बैंक अकाउंट इस तरीके से लिंक हो जाता है, जिस तरीके से मेरा यहाँ पर लिंक हो रहा है। आप देख लीजिए यहाँ पर सक्सेसफुली मेरा Google pay के अंदर बैंक अकाउंट लिंक हो चुका है। यहाँ तरीके से ये वाला पेज आ जाएगा जहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि आप यहाँ पर यानी कि 24 घंटे के अंदर जब आप पहली बार बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो यहाँ पर 24 घंटे के अंदर सिर्फ पाँच हज़ार रुपये की ही पेमेंट कर सकते हैं और एक ही बार आपको ये ट्रांजैक्शन करना होगा। उसके बाद आपका ट्रांजैक्शन नहीं होगा, आपको 48 घंटे के बाद वो पेमेंट आपकी चालू की जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर कुछ सुझाव भी दिए जा रहे हैं कि अपना ओटीपी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए, यूपीआई पिन किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। उसके बाद आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करें। पर बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, जैसे कि आपका एयरटेल पेमेंट बैंक अकाउंट होगा तो आपको यूपीआई पिन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं क्योंकि एयरटेल पेमेंट बैंक के अंदर यूपीआई पिन ऑलरेडी बना हुआ आता है। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम अकाउंट बनाएंगे किसी दूसरे बैंक के साथ, जैसे एस बी हुआ, एस बी आई हुआ, एच डी एफ सी हुआ, तो आपको यूपीआई पिन बनाना होता है। तो यूपीआई पिन बनाने के लिए आप हम दोबारा से यहाँ पर कॉर्नर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जहाँ पर हमारा प्रोफाइल आइकन होता है। यहीं पर हमारे सामने बैंक अकाउंट का ऑप्शन होता है, हम इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट यहाँ पर आपके सामने शो होने लगेगा। आप अपने बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर टैप करेंगे, यहीं पर आपके सामने आ जाएगा अपना यूपीआई पिन को रीसेट करने का ऑप्शन या अपने यूपीआई पिन को बनाने का ऑप्शन। जैसे कि मेरे केस में मैं फॉरगेट यूपीआई पिन कर रहा हूँ क्योंकि मेरा यूपीआई पिन ऑलरेडी बना हुआ है। तो इस तरीके से यूपीआई पिन बनाने के लिए आपको फर्स्ट टाइम अपने एटीएम और डेबिट कार्ड की डिटेल यहाँ पर देनी होती है। जो आपका एटीएम होता है, डेबिट कार्ड होता है, उसके यहाँ पर आपको लास्ट सिक्स डिजिट डालने होते हैं। उसके बाद एक्सपायरी मंथ, एक्सपायरी ईयर यहाँ पर डालनी होती है और फिर उसके बाद नीचे एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। एक ओटीपी बैंक की तरफ से आपके मोबाइल पे भेजा जाता है, वो ओटीपी आप यहाँ पर डालते हैं, उसके बाद नीचे टिक करते हैं, बस आपके सामने आ जाता है अपना यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन। आप यहाँ पर अपना चार नंबरों का कोई भी स्ट्रॉन्ग सा यूपीआई पिन बना लीजिएगा। यहाँ पर चार नंबरों का यूपीआई पिन डालिएगा, यानी कि जैसे कि आप एक दो तीन चार या ज़ीरो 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 या दो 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 इस तरीके से यूपीआई पिन मत बनाइएगा। आप स्ट्रॉन्ग सा यूपीआई पिन बनाइएगा, जैसे कि कोई यानी कि स्ट्रॉन्ग से नंबरों का जो आसानी से कोई भी गैस ना कर सकते, अंदाज़ा ना लगा सका लगा सके अपने सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। तो आप यहाँ पर अपना स्ट्रॉन्ग सा यूपीआई पिन बनाइएगा, एरो के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पर सक्सेसफुली Google pay के अंदर bank account, UPI pin, UPI ID successfully बन जाएगी। इस तरीके से आपको Google pay का अकाउंट बना लेना है। मैंने समझा दिया, I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा।